आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं caldikind plus capsule के बारे में, जो कि एक न्यूट्रिशनल कैप्सूल है, यानी कि जब हमारी बॉडी में न्यूट्रिशन की कमी हो जाती है तो इसका यूज़ किया जाता है और इसे हम हड्डियों को मजबूत करने के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो हम जानेंगे इसके क्या क्या यूजेस होते हैं और इसमें क्या क्या पाया जाता है, इसका प्राइस कितना होता है और किन लोगों को इसका यूज़ नहीं करना चाहिए। देखिए, कई बार हमारी बॉडी में न्यूट्रिशन की कमी हो जाती है या फिर किसी बीमारी के कारण हमारी हड्डियों को न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता है, जिससे हमारी हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती है या फिर उसमें कोई प्रॉब्लम हो जाती है, तो उसे दूर करने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। इसके अलावा इसके बहुत सारे यूजेस होते हैं, तो उसके बारे में हम पहले जान लेते हैं। देखिए, इसका यूज़ क्रोनिक आर्थराइटिस, यानी कि यदि किसी को लंबे समय से आर्थराइटिस या फिर गठिया की प्रॉब्लम होती है तो उसमें कर सकते हैं। इसके अलावा ओस्टियोपोरोसिस, तो इसमें हमारी हड्डियों में पोर हो जाते हैं, तो उसमें भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा as a old age supplement भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं, यानी कि जब ओल्ड एज में हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं तो उन्हें मजबूत रखने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। देखिए, इसमें वे सभी मिनरल्स एंड विटामिन्स पाए जाते हैं जो कि हमारी हड्डियों को स्वस्थ रखते हैं एवं उन्हें मजबूत बनाते हैं। हाँ, इसके अलावा ऐसे लोग जिनमें खून की कमी होती है तो उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, और जिनमें किडनी डिसीज़ होती है, स्किन प्रॉब्लम्स होती है या फिर हार्मोनल डिसऑर्डर्स होते हैं तो उनमें भी इसका यूज़ किया जाता है। तो अब हम जान लेते हैं कि इसमें क्या क्या कंपोजिशन होता है, यानी कि आपको इसमें क्या क्या देखने को मिलता है और उनके क्या क्या काम होते हैं। तो देखिए, इसमें आपको कई सारे विटामिन एंड मिनरल्स देखने को मिल जाता है, जैसे कि methyl cobalamin, calcitriol, calcium carbonate, DHA, boron, folic acid and EPA। जो मिथाइल कोबालामिन होता है ये एक विटामिन बी ट्वेल्व की फॉर्म होती है। ये हमारी नसों को डैमेज होने से रोकता है और हमारे बॉडी में ब्लड को इंक्रीज करता है, यानी कि खून को बढ़ाता है। जो कैल्सिट्रोल होता है वो विटामिन डी का एक रूप होता है। तो कैल्सिट्रोल एंड कैल्शियम कार्बोनेट ये दोनों मिलकर हमारी हड्डियों को मजबूत बनाते हैं और हमारी बॉडी में कैल्शियम की कमी को पूरा करते हैं। और इसमें पाए जाने वाला बोरोन एक मिनरल है जो कि हड्डियों को मजबूत रखता है और स्पेशली बच्चों की लर्निंग एबिलिटी को इंक्रीज करता है, यानी कि उनके माइंड को स्ट्रॉन्ग करता है। और इसमें पाए जाने वाले फोलिक एसिड को हम फोलेट या फिर विटामिन बी नाइन नाम से भी जानते हैं। ये हमारे ब्लड में हीमोग्लोबिन के अमाउंट को बढ़ाता है या फिर उसे बनाता है। और लास्ट में यहाँ पर D H A and E P A, तो ये दोनों ओमेगा थ्री फैटी एसिड हैं जो कि हमारी बॉडी में एक्सेस कोलेस्ट्रॉल को कम करते हैं और हमारे हार्ट, ब्रेन एंड नर्व्स को हेल्थी रखते हैं। तो कुल मिलाकर हमारी बॉडी के लिए काफ़ी अच्छा कैप्सूल होता है, लेकिन इसके कुछ साइड इफेक्ट्स भी होते हैं, इसलिए आपको ये डॉक्टर की सलाह पर ही यूज़ करना चाहिए। अब बात कर लेते हैं ये आपको कितने रुपए में मिल जाता है। और देखिए, इस कैप्सूल की एक स्ट्रिप में आपको टेन कैप्सूल देखने को मिल जाते हैं और इसका प्रिंट रेट रहता है वन फोर्टी फाइव रुपीज़, लेकिन आपको ये कुछ डिस्काउंट रेट पर मिल जाता है। अब बात करते हैं इसकी डोज के बारे में। देखिए, इसकी डोज आपके डॉक्टर डिसाइड करते हैं कि जैसे भी आपकी कंडीशन होती है या फिर आपको जैसी प्रॉब्लम होती है तो उसके आधार पर आपको डॉक्टर इसकी डोज बताते हैं। और साथ में हम यह भी जान लेते हैं कि किन लोगों को इसका यूज़ नहीं करना चाहिए। तो नंबर वन, इसका जो कंपोजिशन है, यदि आपको इनमें से किसी भी चीज़ से एलर्जी है तो आपको इस कैप्सूल का यूज़ नहीं करना चाहिए। नंबर टू, यदि आप में हाइपर कैल्सीमिया है, यानी कि आप में कैल्शियम की मात्रा ज़्यादा है तो आप भी को आपको इसका यूज़ नहीं करना चाहिए। इसके अलावा किडनी प्रॉब्लम्स, यानी कि ऐसे लोग जिनमें किडनी की प्रॉब्लम्स रहती है तो उन्हें भी खुद से इसका यूज़ नहीं करना चाहिए। और ऐसे लोग जो कि सर्जरी कराने वाले हैं तो उन्हें भी इसका यूज़ नहीं करना चाहिए। और यदि आप में विटामिन डी की ज़्यादा मात्रा है तो अब भी आपको इसका यूज़ नहीं करना चाहिए। तो आप इसे डॉक्टर की सलाह से इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप हमें भी मैसेज कर सकते हैं। हमने अपने इंस्टाग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, जहां से जाके आप उसे फॉलो कर सकते हैं एवं हमसे बात कर सकते हैं। Thank you very much.